हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे, आप देख रहे हैं class 8 maths 2Pi classes। बच्चों mensuration चैप्टर में इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एग्जांपल नंबर 3 को। बट इसके पहले के वीडियोस NCERT के अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप बच्चों चैनल पे विजिट करिए और mensuration चैप्टर की प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो बच्चों एग्जाम्पल नंबर 3 कह रहा है there is a hexagon MNOPQR of side 5 centimetre. Okay, तो ये देखिए बच्चों, ये एक हेक्सागन है और इसकी साइड्स कितनी है, 5 सेंटीमीटर, मतलब ये भी 5 है आपका। समझो जरा ध्यान से बच्चों, देखिए ये आपका PO भी क्या है, 5 है, NO भी 5 है, MN भी 5 है, MR भी 5 है, RQ भी 5 है और PQ भी 5 है। इस तरीके से इस हेक्सागन की जो साइड्स हैं वो क्या है, 5 सेंटीमीटर है, ठीक है ना। और कह रहा है कि find the area of this hexagon using both method. Ridhima में, Ridhima ने इसका एरिया निकालने के लिए ये वाला मेथड यूज कर, Aman ने ये वाला मेथड। मतलब समझो, Ridhima ने क्या किया बच्चों, Ridhima ने M को O से ज्वाइन किया तो ये वाला डायगोनल इसको मिल गया, ठीक। और इसी तरीके से R को P से ज्वाइन किया तो ये इस तरीके से Ridhima ने इसको 3 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। एक ये ऊपर वाला ट्रायंगल, फिर ये रेक्टेंगल दिखाई पड़ रहा है, ये देखिए ये रेक्टेंगल आपको दिखाई पड़ रहा है ये वाला, और नीचे ट्रायंगल दिखाई पड़ रहा है। ऊपर वाले ट्रायंगल और नीचे वाले ट्रायंगल का एरिया आपका सेम होगा, ठीक है ना। सिमेट्रिकल फिगर दिखाई पड़ रहा है, सिमेट्रिकल मतलब इसको अगर ऐसा यहाँ बीच से अगर आप ऐसे फोल्ड करके रखोगे तो ये वाला जो ट्रायंगल है ये इसको कवर करके रख लेगा, है ना। मान लो इसको हम कट करके बाहर निकालें और यहाँ ये वाले लाइन के अबाउट ऐसे फोल्ड कर दें तो ये वाला रीजन इसको कवर कर लेगा, यानी कि सिमेट्रिकल फिगर। जितना एरिया ऊपर वाले ट्रायंगल का होगा उतना ही नीचे वाले ट्रायंगल का होगा, ठीक है ना। चलो अब देखते हैं बच्चों किस तरीके से इसका हम एरिया यहाँ पर फाइंड करेंगे, ठीक है ना। चलिए देखिए बहुत ईजी है, अगर आप ध्यान देंगे बच्चों यहाँ पर, सो ये देखिए ये एन से लेके क्यू तक, ठीक है ना। ये देखिए ये एन से लेके क्यू तक ये पूरा कितना है, 11 है, सामने दिया हुआ है देखिए, तो ये हो गया 11। अब हम एम को ओ से ज्वाइन करेंगे और इसी तरीके से आर को पी से ज्वाइन करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके, ये वाले पॉइंट का नाम अगर मैं ए रख दूंगा और ये वाले पॉइंट का नाम अगर मैं बी रख दूंगा, ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप क्लियरली यहां से देख सकते हैं अगर ओ से पी तक कितना है, 5 है, तो ए से बी तक भी कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, ठीक। और एन से लेके क्यू तक कितना था, 11 था, ये आप देख सकते हो। यहाँ पे देखिए ये पूरा आपका कितना था, 11 था, यहाँ से लेकर ये देखिए एन से लेकर क्यू तक। अब एक बात बताइए बच्चों, ये पूरे 11 में से 5 हटाओगे, ठीक है ना, 11 माइनस 5 करोगे अगर आप, ये पूरा 11 था, 11 में से 5 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 6। अब 6 को 2 पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए, 3 और 3 में। क्यों सर? क्योंकि सर देखिए 3 और 3 में, क्योंकि सर एन से ए तक 3 हो जाएगा, ठीक, और इसी तरीके से ओ से लेके बी तक, मतलब क्यू से लेके बी तक कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, ये लीजिए, ठीक। तो अब आप देख सकते हो 3 प्लस 5 8, 8 प्लस 3 11, तो ये एन से लेके क्यू तक पूरा कितना हो जाएगा, 11 हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस ट्रायंगल में, ये जो ट्रायंगल है आपका, इसका नाम है देखिए एम ओ, यहाँ एन है, ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ से एक परपेंडिकुलर आया है ये वाला, ये देखिए एन ए, ठीक, तो एन ए ये परपेंडिकुलर ही होगा ऑब्वियसली, ये लीजिए, ठीक। तो एन ए की जो लेंथ आ रही है वो कितनी आ रही है, थ्री आ रही है, और एम से लेके ओ तक कितना है, ये देखिए बच्चों, जितना आर पी आपका, आर पी कितना है एट सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक ये एट सेंटीमीटर आर पी, तो जितना आर पी है एट सेंटीमीटर उतना ही आपका एम ओ है एट सेंटीमीटर, ठीक। सो ये आप देख सकते हो इस तरीके से, ठीक है ना। तो अगर आप ट्राइंगल एम एन ओ का एरिया निकालेंगे, ये वाले ट्राइंगल का, तो क्या हो जाएगा one upon two into base into height, base की जगह हम एट रखेंगे, हाइट की जगह हम कितना रखेंगे three, okay. So area of triangle M N O अगर आप निकालोगे तो one upon two into base, base की जगह कितना है एट है, ठीक, इंटू में हाइट, हाइट की जगह हम कितना रखेंगे थ्री, सॉल्व कर लेंगे टू वन ज़ा टू फोर ज़ा और फोर थ्री ज़ा twelve, twelve into one is twelve. तो इस तरीके से इस ट्राइंगल का एरिया कितना आ गया twelve centimetre square, okay students. So ऊपर वाला जो ट्राइंगल है इसका एरिया आ गया आपका कितना ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर। जितना ऊपर वाले ट्राइंगल का एरिया है उतना ही नीचे वाले का है, क्यों सर? क्योंकि ध्यान से चेक करिए बच्चों, नीचे वाले ट्राइंगल का नाम है आर पी और इधर क्या है क्यू है, ठीक। सो आर पी क्यू का एरिया कैसे निकालोगे, यहाँ से देखिए क्यू बी परपेंडिकुलर कितना है थ्री है, है ना, यहाँ से क्यू और ये वाला पॉइंट है बी, ठीक, ये परपेंडिकुलर अभी निकाला है कितना है थ्री। अब देखो बेस कितना है एट है, ये देख रहे हो आप, बेस कितना है एट सेंटीमीटर और हाइट फिर से कितनी है थ्री है, ठीक। तो इस तरीके से अगर आप एरिया निकालेंगे नीचे वाले ट्राइंगल का, ठीक, यानी कि अगर मैं यहाँ से एरिया निकालूं, एरिया ऑफ ट्राइंगल, कौन सा triangle R Q P, so area of triangle R Q P निकालने पर कितना आ जाएगा one upon two into base into height, base कितना है एट है और हाइट फिर से कितनी है आपकी थ्री है। ओके स्टूडेंट्स, दिख रहा होगा आपको। सो, बहुत इजी क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है इसमें। टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा कितना होता है twelve, twelve into one is twelve. So यहाँ से देखिए आ गया ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक। तो नीचे वाला जो ट्राइंगल है आपका, इसका भी एरिया कितना हो गया, इसका भी एरिया हो गया कितना twelve centimetre square. Okay students, twelve centimetre square. Okay, अब ये देखिए, अब बीच में आपका रेक्टेंगल बचा हुआ है M N sorry M O P R, ये रेक्टेंगल है, इस रेक्टेंगल का एरिया निकाल लीजिए। सो, यहां से निकालते हैं, देखिए area of rectangle is equals to क्या हो जाएगा बच्चों, ये पूरा रेक्टेंगल ये वाला, ठीक। तो इस रेक्टेंगल में लेंथ इंटू ब्रेथ फॉर्मूला लगा दो आप। तो यहाँ आप देखोगे ए से लेके बी तक कितना है फाइव, या ओ से लेके पी तक कितना है फाइव है। तो ये देखिए ये हो गया फाइव, फाइव हो गई इसकी ब्रेथ और लेंथ कितनी है एट, ये देखिए एट, ये एट है, ये एट है और ये क्या है फाइव है। सो लेंथ इंटू ब्रेथ यानी कि एट इंटू फाइव, ठीक।
सो यहाँ से जो एरिया आ जाएगा आपका कितना आ जाएगा, eight into five, eight five का कितना, लेंथ इंटू ब्रेथ कितना होता है, फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, तो इस तरीके से स्टूडेंट्स ये जो आपका एरिया आ गया है, ये देखिए ये जो रेक्टेंगल का एरिया आ गया है ये कितना आपका, ये आपका है फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब आप देख लो ऊपर वाले ट्रायंगल का और बीच वाले रेक्टेंगल का और नीचे वाले ट्रायंगल का एरिया ऐड कर दोगे तो पूरे हेक्सागन का एरिया आ जाएगा, ठीक। तो जो Ridhima का मेथड है वहां से एरिया ऑफ हेक्सागन कितना आ जाएगा, area of hexagon is equals to, ध्यान दें बच्चों, ऊपर वाले ट्रायंगल का एरिया ट्वेल्व प्लस रेक्टेंगल का एरिया फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर और प्लस नीचे वाले ट्रायंगल का एरिया कितना हो गया ट्वेल्व। अब इसको आप ऐड कर दीजिए बच्चों, ठीक है ना। सो कितना आ जाएगा, twelve plus two plus two कितना होता है फोर, और four plus one plus five, sixty four centimetre square. तो इस तरीके से Ridhima के मेथड से जो आंसर आ रहा है हेक्सागन का एरिया वो कितना आ रहा है, सिक्सटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये Ridhima का मेथड है। ओके स्टूडेंट्स, इसको आप नोट कर लीजिए। फिर मैं आपको बताता हूँ Aman ने कौन सा मेथड लगाया है, ठीक है ना। इसको आप नोट कर लीजिए अच्छी तरीके से, वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए बच्चों। ओके, नोट कर लें स्टूडेंट्स, वीडियो पॉज करके कर लिया। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ Aman का मेथड। ओके, सो Aman ने क्या किया, आइए इसको देखते हैं। देखिए नाउ स्टूडेंट्स, Aman ने क्या किया, Aman ने एन को क्यू से ज्वाइन कर दिया, ठीक। जब Aman ने एन को क्यू से ज्वाइन कर दिया तो इस तरीके से Aman के पास टू ट्रेपीजियम बन गए। कौन सा ट्रेपीजियम, एक तो ये वाला ट्रेपीजियम आपको दिख रहा होगा, ठीक, कौन सा, एम एन क्यू आर। इसमें पैरेलल साइड्स कौन सी, M R is parallel to N Q, ठीक, आप देख सकते हो M R is parallel to N Q है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसमें वन पेयर यानी कि टू साइड्स पैरेलल होती हैं उसको हम ट्रेपीजियम बोलते हैं। तो ये ट्रेपीजियम हो गया M N M N Q R, क्योंकि इसमें M N is parallel to क्या हो गया, एन क्यू हो गया, ठीक। तो अब हम यहाँ फॉर्मूला लगा देते हैं। सबसे पहले हम ये वाले ट्रेपीजियम का एरिया निकालेंगे, फिर हम एक ये भी ट्रेपीजियम आपको यहाँ दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक है ना, एन ओ पी क्यू, इसका हम एरिया निकाल लेंगे। सबसे पहले हम निकालने जा रहे हैं N M N Q R का एरिया, ठीक। सो और एक बात और, जितना area M N Q R का आएगा उतना ही एम ओ पी क्यू का भी आएगा, ठीक भाई, उतना ही एरिया इसका भी आएगा, सिमेट्रिकल फिगर है, आप देख सकते हो, उतना ही एरिया यहाँ पर आएगा। फिर भी मैं आपको निकाल के भी दिखा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। चलिए, तो अभी हम किसका निकालने जा रहे हैं, अभी हम निकालने जा रहे हैं एरिया ऑफ।
M N Q R, ठीक, area of trapezium M N Q R, M N Q R. Okay students, अब बताइए ट्रेपीजियम का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, one upon two into sum, ये देखिए आपने ऐसा फॉर्मूला पढ़ा होगा, कुछ बच्चों ने ऐसा पढ़ा होगा, H in the bracket A plus B divided by two, ये एरिया आपने पढ़ा है फॉर्मूला। एच क्या होता है, दोनों पैरेलल साइड्स के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ए और बी क्या होती हैं, पैरेलल साइड्स होती हैं, ठीक। तो पैरेलल साइड्स आपकी कौन सी हैं, ये देखिए एम आर, यानी कि एम आर क्या हो जाएगा ए, और एन क्यू हो जाएगा आपका बी, ठीक। अब जाके आप देख लीजिए ए और बी की क्या वैल्यूज हैं। तो एम आर क्या हेक्सागन का साइड है, और हेक्सागन का साइड कितना था, फाइव था, यानी कि ए की वैल्यू कितनी रखोगे आप, फाइव रखोगे, और बी की वैल्यू आप कितनी रखोगे, ये देखिए बी है, ठीक, बी कितना है, इलेवन है, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये सामने आपको दिया हुआ है कितना है, इलेवन है, ठीक। तो बी की वैल्यू आप रखोगे इलेवन, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये हो गया सम ऑफ पैरेलल साइड्स, और दोनों पैरेलल साइड के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये देखिए ये वाली साइड इसके पैरेलल है, तो ये हो गया इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये वाला, ठीक। इस डायग्राम में मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से, ये देखिए इसका शेडेड रीजन हमने हटाया मान लीजिए, और यहाँ से क्या किया हमने, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ये देखिए। हालांकि आप इसको ज्वाइन करोगे अगर पूरा, जैसे हमने लास्ट फिगर में किया था इस पूरे को, तो ये नाइन्टी था यहाँ पे, ठीक है, ये पूरा कितना था, एट था, ठीक। तो ये मिड पॉइंट हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा फोर, और यहाँ से ये फोर है ना, फोर प्लस फोर टोटल एट हो गया, तो हाफ हाफ कितना हो गया फोर फोर, तो ये हो गया फोर, ठीक। तो यहाँ से आप देखोगे ये हो गया फोर, फोर एच की वैल्यू हो जाएगी, परपेंडिकुलर डिस्टेंस के बीच, सॉरी पैरेलल लाइंस के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना हो गया फोर, यानी कि एच की वैल्यू कितनी हो गई फोर। ओके स्टूडेंट्स, ठीक। सो एच की वैल्यू हमने फोर रखी, डॉट का मतलब इनटू और सम ऑफ पैरेलल साइड्स यानी कि ए प्लस बी, ए की जगह हम रखेंगे फाइव और प्लस बी की जगह हम कितना रखेंगे इलेवन और डिवाइडेड बाय टू, इसको हम सॉल्व कर लेंगे, टू वन ज़ा टू और टू टू ज़ा कितना होता है फोर, तो यहाँ से आएगा टू, नीचे वन बचा उसका कोई मतलब है नहीं, फाइव प्लस इलेवन कितना होता है सिक्सटीन, ठीक सिक्सटीन, और यहाँ मल्टीप्लाई है तो यहाँ मल्टीप्लाई आएगा टू इंटू सिक्सटीन कितना होता है thirty two, thirty two centimetre square, ठीक है बच्चों। तो जितना ये वाले ट्रपीजियम का आया है एरिया, ये वाले का कितना आया है थर्टी टू सेंटीमीटर स्क्वायर, उतना ही ये वाले ट्रपीजियम का भी आएगा। अगर आप बोलो तो मैं आपको फटाफट दिखा देता हूँ निकाल के। देखिए हम क्या करेंगे, फॉर्मूला सेम लगेगा, ठीक। एच की जगह क्या रखोगे, पहले आप ए और बी की जगह देखो क्या रखोगे, ए की जगह फाइव रखोगे, ये देखिए ये फाइव है क्योंकि ये वाली साइड इसके पैरेलल होगी, ठीक। सो फाइव प्लस इलेवन करेंगे ब्रैकेट में और इंटू में एच, ठीक। तो एच क्या होगा, दोनों पैरेलल लाइन के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये वाला, तो ये फोर ही तो होगा, ठीक। तो सेम ऐसे ही सेकंड वाले का निकाल लेंगे, लेकिन हमको निकालने की जरूरत कोई नहीं है, हम सिंपली लिख देंगे सिमिलरली एरिया ऑफ, अपनी कॉपी में लिखेंगे similarly area of N O P Q is also 32 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक, फिर उठा के दोनों ट्रपीजियम के एरिया को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे तो हेक्सागन का एरिया आ जाएगा। ठीक, तो इस तरीके से यहाँ से अगर हम निकालेंगे area of hexagon, area of hexagon, तो सिंपली क्या हो जाएगा, लेफ्ट वाले हेक्सागन का 32 और प्लस राइट वाले हेक्सागन का भी क्या हो जाएगा 32। सो 32 प्लस 32 कितना आ जाएगा, 64 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से जो Aman का मेथड है उससे भी आंसर कितना आ रहा है, 64 सेंटीमीटर स्क्वायर। कहने का ये मतलब है कि NCERT इस क्वेश्चन से आपको ये सिखाना चाहता था कि एक ही पॉलीगन का एरिया निकालने के डिफरेंट मेथड्स हो सकते हैं, डिफरेंट तरीके से उसको हम different triangles, different rectangles, different trapezium में डिवाइड कर सकते हैं डायगोनल्स को ज्वाइन करके, ऐसे डायगोनल ज्वाइन कर दो या इन दोनों को ज्वाइन कर दो या कोई और तरीका भी हो सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो एक फिगर का एरिया निकालने के बहुत सारे मेथड्स हो सकते हैं, आप कोई भी अपना सकते हो, कोई भी आप तरीका फॉलो कर सकते हो। ओके, नोट कर लीजिए।